दोस्तों, आज मैं लाया हूं Samsung और Realme कंपनी के दो सस्ते बजट रेंज में आने वाले बेहतरीन smartphone, जिसमें पहला smartphone हमारे पास Samsung Galaxy F सीरीज का F05 और दूसरा Realme की C सीरीज का C63। तो आज हम करेंगे इन दोनों की अनबॉक्सिंग और कंपैरिजन एक साथ, देखेंगे कौन सा smartphone आपके लिए रहेगा सबसे बेस्ट। वैसे तो Realme C63 जब लॉन्च हुआ था तो काफी महंगा था, लेकिन अभी इसका प्राइस इतना ड्रॉप हो गया है दिवाली सेल में कि अब इसका कंपैरिजन F05 से हम कर सकते हैं। तो सबसे पहले दोनों smartphone के बॉक्स पैकिंग पे नजर डालें तो Samsung का व्हाइट कलर का बॉक्स आता है जो कि काफी स्लिम और लाइट वेट है, जबकि C63 काफी मोटा और हैवी बॉक्स है। अब यहां पर मोबाइल का डिजाइन तो Samsung दिखा देती है बॉक्स पर, लेकिन Realme कहीं भी बॉक्स पर मोबाइल का डिजाइन नहीं दिखाता। बैक साइड में दोनों कुछ हाईलाइट features दे रहे हैं जिन्हें मैं वीडियो में आपको आगे बताऊंगा। बने रहिए मेरे साथ वीडियो में। चैनल पे आए हो फर्स्ट टाइम सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। ऐसी इंफॉर्मेटिव अनबॉक्सिंग वीडियोस मैं यहां पर रेगुलर आपके लिए लाता रहता हूं। शुरुआत Samsung Galaxy F05 से करते हैं। इसके बॉक्स को ओपन करते ही सबसे ऊपर एक मिनी बॉक्स हमें नजर आता है और बॉक्स थोड़ा हैवी लग रहा है क्योंकि इसके अंदर आपको यूएसबी केबल भी दी गई है और ये कुछ documents, quick start guide, user manual. ये जो केबल है दोस्तों type C to type C है और लेंथ और क्वालिटी केबल की बढ़िया मिल जाती है। इसके बाद रखा हुआ है smartphone, इसे हम साइड रखें तो अंदर आपको एक सिम इजेक्टर पिन के अलावा कुछ भी नहीं मिलता है, यानी कि कवर आपको अलग से परचेज करना पड़ेगा, प्लस चार्जर अडेप्टर भी हमें अलग से ही परचेज करना पड़ेगा। इसके बाद आते हैं Realme C63 पर। यहां सबसे ऊपर एक मिनी बॉक्स हमें नजर आता है, मेक इट रियल लिखा है, अंदर quick start guide, user manual, साथ में फोन को सेफ्टी देने के लिए एक फ्लेक्सिबल ट्रांसपेरेंट सिलिकॉन का सॉफ्ट कवर दिया गया है। इसके बाद smartphone, इसे भी साइड रख के अंदर देखें तो यहां पर आपको मिलता है एक 45 वॉट का सुपर बुक चार्जर अडेप्टर। ये मोबाइल को काफी फास्ट चार्ज करेगा दोस्तों। यहां आपको चार्जर भी मिल रहा है, वो भी 45 वॉट का, और Samsung 25 वॉट तक का फास्ट चार्ज सपोर्ट करेगा, वो हमें अलग से परचेज करना पड़ेगा। USB cable type A to type C, length और क्वालिटी केबल की बढ़िया मिल जाती है। और अब आते हैं दोनों smartphone पर। फ्रंट लुक देखिए दोनों smartphone का, दोनों ही smartphone ड्रॉप नॉच display के साथ आ रहे हैं, लेकिन Samsung पर आपको कोई भी प्री अप्लाइड स्क्रैच गार्ड लगा हुआ नहीं मिलता है, जबकि यहां पर Realme pre applied scratch guard भी दे रहा है। जब भी नया smartphone परचेस करो एक अच्छा सा टेम्पर्ड ग्लास जरूर लगा लीजिए। इन हैंड फील यहां पर दोनों ही smartphone हाथ में काफी बड़े फील होते हैं। यहां पर आप देख सकते हैं साइज काफी बड़ा है दोनों smartphone का। पावर को मैंने एक साथ ऑन किया था, Realme यहां पर फास्ट ऑन हो गया है। दोनों smartphone के बैक साइड का लुक देखिए, बिल्कुल flat back panel, plastic polycarbonate body के साथ, लेकिन काफी बड़ा अंतर है। सबसे पहले Samsung का बैक पैनल देखिए, यहां पर आपको करीब से दिखाएं तो इसमें आपको पूरी की पूरी लेदर फिनिशिंग देखने को मिलती है। प्लास्टिक बॉडी है, लेदर टाइप की फिनिशिंग बनाई गई है, पूरी की पूरी फील होती है, प्लस ग्रिप अच्छी बन जाएगी।
स्क्रैचेस भी कम आएंगे। नीचे Samsung की ब्रांडिंग की गई है। वहीं पर जो Realme है इसमें आपको ग्लोसी शाइनी फिनिशिंग मिलती है दोस्तों। हालांकि इसका दूसरा वेरिएंट जिसमें आपको लेदर फिनिशिंग मिलेगी, लेकिन इसमें नहीं मिलती, ये पूरा प्लास्टिक बॉडी है। और यहाँ पर Realme की ब्रांडिंग और डिजाइनिंग देखिए क्या कमाल की की गई है, जो कि काफी बढ़िया लग रही है। कैमरा मॉड्यूल को देखें तो दोनों smartphone के आपको अलग अलग टाइप के देखने को मिलेंगे। Samsung ने नॉर्मल रखे हैं, दो छोटे छोटे साइज के बराबर लेंस जो कि हल्के उठे हुए हैं और इनको सेफ्टी देने के लिए रिंग भी बनी हुई है दोस्तों। Realme C63 में जो कैमरा मॉड्यूल है वो आईफोन से इंस्पायर होकर बनाया गया है, या फिर हम कॉपी बोल सकते हैं, बिल्कुल वैसा ही बनाने की कोशिश की गई है। साथ में यहाँ पर एक बड़ा सा फ्रेम आपको देखने को मिलेगा। कैमरा यहाँ दो ही मिलते हैं, तीसरे लेंस पर एलईडी फ्लैश लाइट को रखा गया है सम्मान सहित, और ये फ्रेम प्लस लेंस उठे हुए नजर आ रहे हैं। लेंस पर रिंग भी बनी हुई है, तो ये सेफ्टी हो जाती है, कभी मोबाइल नीचे रख दिया हमने तो डायरेक्ट लेंस नहीं टकराएंगे नीचे की साइड। बाकी दोनों smartphone आपको मेन प्राइमरी कैमरा 50 मेगापिक्सल का दे रहे हैं, साथ ही आपको एआई लेंस और 2 मेगापिक्सल का depth sensor camera with LED flash light दिया गया है। और फ्रंट में भी बिल्कुल सेम 8 मेगापिक्सल के सेल्फी कैमरा दोनों smartphone में दिए गए हैं। दोनों smartphone बॉक्सी टाइप के हैं जिनके चारों कॉर्नर हैं राउंडेड और साइड पैनल Realme में आपको मिलेंगे बिल्कुल फ्लैट, जबकि Samsung के जो पैनल हैं वो हल्के से राउंडेड हैं दोस्तों। पूरा फील होता है कि यहाँ पर आपको राउंड शेप में दिया गया है। राइट साइड में मिलेगी पावर ऑन की और वॉल्यूम रॉकर्स। Realme का fingerprint sensor power on की पर ही मिलता है, लेकिन Samsung आपको फिंगरप्रिंट सेंसर नहीं दे रहा है, तो विदाउट सिम विदाउट फिंगरप्रिंट सेंसर ही इसे यूज करना पड़ेगा। बाकी तो फेस अनलॉक लगा सकते हैं या फिर नंबर कीपैड आप नंबर लॉक लगा सकते हैं। ऊपर की साइड Samsung तो आपको सेकेंडरी माइक दे रहा है नॉइस कैंसिलेशन के लिए, जबकि Realme में आपको कुछ भी नहीं मिलेगा। लेफ्ट साइड में दी गई है दोनों smartphone की सिम ट्रे और बॉटम साइड में 3.5 mm का audio jack, primary mic, charging jack और स्पीकर्स दिए गए हैं। अब दोनों smartphone हमारे ऑलरेडी बूटेड हैं, इनकी जो ब्राइटनेस है इसे भी 100% कर लेते हैं ताकि display और अच्छे से हमें नजर आ जाए। अब करीब से दोनों की display को देखिए, कलर्स और ब्राइटनेस दोनों smartphone में आपको एवरेज ही देखने को मिलती है। यहाँ पर जो एज और बेजल्स हैं, कॉर्नर ऊपर से तो पतले, नीचे चिन काफी ज्यादा देखने को मिलती है। ध्यान से देखें तो ज्यादा ब्राइट और कलरफुल display आपको Samsung की लगेगी दोस्तों। इसके अलावा स्क्रॉल अप करें तो फोन में मौजूद सभी के सभी एप्लीकेशन हमें यहाँ पर नजर आ जाती है। दोनों smartphone का यूजर इंटरफेस स्क्रॉल अप करते ही फोन में मौजूद सभी एप्लीकेशन हमें यहाँ पर नजर आ जाती है। कुछ एक प्री इंस्टॉल एप्लीकेशन भी दोनों smartphone में आपको दिख रही होंगी, चाहो तो आप इन्हें अनइंस्टॉल भी कर सकते हो। टच ज़्यादा स्मूथ और फास्ट आपको Realme का मिलेगा दोस्तों, क्योंकि यहाँ पर 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट दिया गया है, जबकि 60 हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट के साथ Samsung आता है। अब बात करें दोनों smartphone के display की, तो Samsung में आपको 6.7 इंच की H D plus P L S L C D panel के साथ display दी गई है। वहीं पर Realme में आपको 6.7 इंच की H D plus I P S L C D panel के साथ display मिलती है। दोनों का aspect ratio twenty to nine, screen resolution seven hundred twenty into sixteen hundred pixel और पिक्सल डेंसिटी 262 PPI और 260 PPI की दी गई है। हाइट देखें तो 168.8 मिलीमीटर की हाइट Samsung में और 167.26 मिलीमीटर की हाइट आपको Realme में मिलती है। थिकनेस 8.8 mm और 7.74 mm, यानी कि ज़्यादा स्लिम smartphone Realme का आपको मिलता है और इसका वेट भी कम है 189 ग्राम, जबकि Samsung का 195 ग्राम वेट है और दोनों के अंदर 5000 mAh की बैटरी लगी हुई है। दोनों smartphone एंड्रॉइड 14 पे रन कर रहे हैं और Samsung में तो आपको दो मेजर ओएस अपडेट दिए जाएंगे, कंपनी ने वादा किया है। Realme में आपको 15 का अपडेट तो मिल जाएगा, लेकिन 16 के अपडेट की अभी पुष्टि नहीं की गई है। बाकी 2-3 साल के सिक्योरिटी अपडेट आपको मिलेंगे Realme में और 4 साल का सिक्योरिटी अपडेट Samsung दे रहा है। बात करें प्रोसेसर की तो 2 गीगाहर्ट्ज़ का ऑक्टा कोर प्रोसेसर मिलता है Samsung में और चिपसेट आपको इसमें मीडियाटेक हीलियो जी एटी फाइव का दिया गया, एक एंट्री लेवल गेमिंग चिपसेट हम बोल सकते हैं। ट्वेल्व एन एम का फैब्रिकेशन, माली जी फिफ्टी टू के graphic, four G B RAM, L P D D R four X, sixty four G B का स्टोरेज और स्टोरेज को आप बढ़ा सकते हैं 1 टेराबाइट तक। वहीं पर जो Realme C63 है 1.8 गीगाहर्ट्ज़ के ऑक्टा कोर प्रोसेसर के साथ आता है और इसमें चिपसेट आपको ना ही क्वालकॉम ना मीडियाटेक जो है यूनिसोक टी सिक्स वन टू का, ये भी बेस्ड है ट्वेल्व एन एम के फैब्रिकेशन पर। माली जी फिफ्टी सेवन के ग्राफिक इसमें मिलते हैं। बाकी एक्सपेंडेबल मेमोरी इसमें आप 1 टेराबाइट तक बढ़ा सकते हैं। चार जी बी रैम और चौंसठ जी बी का इंटरनल स्टोरेज दिया गया है। अब आते हैं दोनों smartphone के camera डिपार्टमेंट पर। तो camera पे एक छोटी सी नज़र डालते हैं किसका camera ज़्यादा बेटर निकल के आता है। दोनों ही 50 मेगापिक्सल का camera दे रहे हैं, तो जो वाइटनेस है वो ज़्यादा Samsung में आपको देखने को मिलती है। क्लैरिटी तो दोनों smartphone की काफ़ी अच्छी है और जूमिंग पावर देखते हैं तो यहाँ टेन एक्स और Samsung भी पीछे नहीं है, दोनों में आपको 10 गुना जूम सपोर्ट मिल जाता है, तो जूमिंग पावर काफ़ी बढ़िया मिल जाती है। बाकी वीडियो अगर आप शूट करते हो तो दोनों smartphone में फुल एच डी में ten eighty P, seven twenty P में थर्टी एफ पी एस का सपोर्ट मिलता है, लेकिन Samsung में आप सिक्सटी एफ पी एस में भी वीडियो को रिकॉर्डिंग कर सकते हो, जो आप Realme में नहीं कर सकते। और ये है दोनों smartphone के फ्रंट सेल्फी camera, बिल्कुल सेम 8 मेगापिक्सल के। और यहाँ पर क्लैरिटी देखें तो दोनों ही smartphone में आपको अच्छे सेल्फी camera मिल जाते हैं सेम क्लैरिटी के साथ, और कलर भी बिल्कुल वैसे ही लग रहे हैं। जूमिंग सपोर्ट तो नहीं मिलता, लेकिन Samsung में थोड़ा अगर ग्रुप सेल्फी लेनी हो आगे पीछे हो जाता है। तो ओवरऑल देखा जाए तो दोनों ही smartphone अपनी अपनी विशेष खूबियों के साथ आते हैं, लेकिन बात आती है परचेस करने की। तो दोस्तों सबसे पहले तो आप सभी की पसंद मैटर करती है। पहले से Samsung यूजर हो तो आपको Samsung के smartphone ज़्यादा पसंद आएंगे और Realme यूजर हो तो Realme के पसंद आएंगे। लेकिन प्राइस जान लेते हैं पहले। तो Samsung का smartphone हाल ही में लॉन्च हुआ है दोस्तों मात्र छह हजार चार सौ निन्यानवे रुपये का फ्लिपकार्ट पर सेल हो रहा है दोस्तों ये smartphone, जबकि Realme C63 जो है लॉन्च हुआ था नौ हज़ार रुपये में, फिर इसका प्राइस थोड़ा कम हुआ साढ़े आठ हज़ार रुपये, लेकिन अभी आपको ये smartphone मिलेगा मात्र छः हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये का। फ्लिपकार्ट पर हो सकता है दोस्तों कि आपको कहे कि बैंक ऑफर का यूज़ कीजिए या कार्ड ऑफर यूज़ कीजिए, आप पहले पेमेंट कीजिए। अगर आपको पहले पेमेंट नहीं करनी है, सीओडी पे मंगाना है दोस्तों, सीधा सीधा Realme की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाइए और वहां से इसे परचेज कीजिए। सीधा सीधा पंद्रह सौ रुपये का कूपन और कोई कार्ड यूज़ नहीं करना पड़ेगा। बाकी Samsung में तो सब कुछ बढ़िया लगा मुझे, लेकिन इसके चार्जर और सिक्सटी हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट ने थोड़ा मूड खराब कर दिया। चार्जर अडेप्टर देना चाहिए था Samsung कंपनी को, हालांकि बहुत सस्ती रेंज में लॉन्च किया गया है इस smartphone को, लेकिन फिर भी हम अगर इसमें चार्जर अडेप्टर खरीदते हैं पच्चीस वॉट का, आठ नौ सौ रुपये से कम का नहीं आने वाला। तो ये smartphone वैसे भी साढ़े सात हज़ार रुपये के ऊपर जा रहा है और साढ़े सात हज़ार रुपये के ऊपर तो हमारे पास कई सारे ऑप्शन खुल जाते हैं, जबकि Realme C63 तो आपको सीधे सीधे पैंतालीस वॉट का सुपर वूक चार्जर अडेप्टर दे रहा है। कम से कम बारह सौ रुपये कीमत होगी उस चार्जर की दोस्तों, और मोबाइल आपका आधे घंटे में ही फिफ्टी परसेंट चार्ज कर लेगा। और बाकी नाइन्टी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट भी आपको इसमें मिल जाता है। तो मुझे पर्सनली Realme C63 ज़्यादा बेटर लगा बाय करने के लिए Samsung के मुकाबले। Samsung अगर चार्जर भी देता तो सोच सकते थे दोस्तों। वैसे Samsung ने काफ़ी सस्ता किया हुआ है इस smartphone को। खरीदने का मन है तो अपनी अपनी पसंद है, दोनों ही smartphone नॉर्मल यूज़ के लिए आप खरीद सकते हैं। WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram, Telegram, Google Pay, PhonePe, Paytm जैसी एप्लीकेशन दोनों smartphone ईजिली हैंडल कर सकते हैं। थोड़ी बहुत जो मल्टीटास्किंग है उसे भी आप कर सकते हैं दोस्तों। और गेमिंग करनी हो तो आप गेमिंग तो कर लोगे, लेकिन सेटिंग को आपको जो ग्राफिक सेटिंग होती है उन्हें बैलेंस रखना पड़ेगा और थोड़ा बहुत ही गेम खेल पाओगे, नहीं तो हीटिंग इशू आ जाएगा और लैग इशू अलग आ जाएगा दोस्तों, तो आप परेशान हो जाओगे। तो गेमिंग के लिए स्पेशली नहीं बने हुए हैं। हालांकि Samsung में जी एटी फाइव दिया गया है, चलाने को तो आप इसमें फ्री फायर और बीजीएमआई गेम आराम से चला सकते हैं, लेकिन वो प्रो लेवल की गेमिंग आप इससे नहीं कर पाओगे। बाकी तो अपनी अपनी पसंद आप कमेंट बॉक्स में बताइए, इन दोनों में से आपको कौन सा smartphone बढ़िया लगा, कौन सा आप परचेज करना चाहोगे। आशा करता हूँ मेरे द्वारा दी गई जानकारी आप सभी के जरूर कुछ ना कुछ काम आएगी। तो वीडियो हेल्पफुल लगी तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए।